है गाईज यह हैं कंप्यूटर सिस्टेम का फोर्थ लेक्चर पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कंप्यूटर मेमरी और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डेलर रांस्पर विट में मेमरी एंट सीप्यों कंप्यूटर सिस्टेम के अलग अलग कंपोनेंट्स के बीच डेटर ट्रांस्वर फीजिकल बायर के थ्रू किया जाता है जिसे बुस कहते हैं इसे हम कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं डेटा आर ट्रांस्फर बेट्वेंट्स डिफरेंट कंपोनेंट्स अफ अ कंप्यूटर सिस्टम यूजिंग बिजिकल बायर कॉल्ड बुस् इसे बिजामपल बुस का यूज यूस यूस बी ओट और हार्डिक्स या हार्डिक्स और में मेमोरी के बीच डेटा ट्रांस्फर के लिए किया जाता है बुस् थ्री टाइप्स के होते हैं डेटा बुस्, एड्रिस बुस्, एंड कंट्रोल बुस् चले इन तीनों को सिंगल सिंगल करके पड़ते हैं जिसमें सबसे पहला नंबर है हमारा डेटा बुस्, डेटा बुस् टू ट्रांस्फर डेटा बेट्विन डिफरेंट कंपोनेंट्स अ डेटा बुस् is बाइडारेक्शनल, डेटा बुस् कंप्यूटर के अलग अलग कंप गैस के गाइस मालो एक रोड है ठीक है जो डो लेन का है तो गाइस वऔर तरफ से गाड़ी जांगी लिसली देव Бог होती है राइट तो यहां पे दोनों काम हो रहा होता है एक ही रोड पे बट कोई सिंगल लेन का रोड होता है तो या तो वहां से एक तरफ से गाड़ी जा सकता है या एक तरफ से आ सकता है लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकता तो जब दोनों एक साथ होता है जाने और आने का process तो हम उसे bidirectional करते हैं, जबकि सिर्फ data जाने या आने का process होता है, तो हम उसे unidirectional करते हैं. Number 2 में हमारा address bus. Address bus to transfer addresses between CPU and main memory. The address of the memory location that the CPU wants to read or write from is specified in the address bus. Address bus are unidirectional. Address bus CPU और main memory के बेच, address transfer के काम आता है. CPU के read or write operations के लिए, जो memory location चाहिए होता है, address bus में define होता है, या फिर हम कह सकते address bus में located होता है. Address bus unidirectional होता है, मतलब कि उसमें सिफ एक बार में एक तरफ से data का flow होता है. Number 3 हमारा आता है control bus. Control bus to communicate control signals between different components of a computer. Control bus are unidirectional. Computer के अलग-अलग components के बीच, control signal के communication के लिए, control bus का use किया जाता है. Control bus भी unidirectional होता है, address bus की तरह. Guys, यहाँ पे एक note point आता है, कि control bus, address bus और data bus, इन तीनों bus को एक साथ हम system bus केते हैं, जिसका diagram कुछ इस तरीके से बना सकते हैं. Guys, इस वीडियो का last point है, but not less, memory controller. The data is placed on the data bus by a dedicated hardware called memory control. The memory controller manage the flow of data into and out of the computer's main memory. Guys, data को data bus में एक special hardware के द्वारां रखा जाता है, जिसे memory controller कहा जाता है. Memory controller computer के main memory के data flow को control करता है. Okay guys, इस वीडियो में इतना ही, next वीडियो में हम पढ़ेंगे, microprocessors and microcontrollers. पर next वीडियो पर जाने से पहले, अगर आप को यह वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like करना मत भूलिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो आप हमारी चैनल को subscribe कर सकते हैं. मैं computer का वीडियो डालता हूँ, अगर आप इस तरीके का वीडियो देखना चाहते हैं, तो subscribe करें हमारी चैनल को, और साथी bell icon पर प्रेस करके, all notification को enable कर लें, ताक कि जब ही मैं कोई new वीडियो डालूँ, तो आपको इसका notification मिल सके. तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में, keep watching, keep learning.